अधिर्ट के वहिए गुजी का खाल्सा वहिए गुजी की फते पिछे जे बीजे पी दे होम मिनिस्टर अमिद शाद एक इक देश एक जुबान दे ब्यान तो बाद पंजाब देविच्चों भी गुर्दासमान ने गल कही है कि जे पूरे देश देविच्ची को जुबान हुंदी है ते देश कोई माड़ी गल नहीं है मैं गुर्दासमान होना नो याद बना चाहांगा कि उनीस सो संताली तो बाद जदो हिंदोस्तान दी फे राजजान भी तकसीम कीता गया है ते बोली देदार दे कीता गया है जित्थे मराठी बोल दे सी ओथे मराष्ट बनाया गया जित्थे गुजराती बोल दे सी ओथे गुजरात बनाया गया जित्थे उडिया बोल दे सी उठे उडिसा बनाया गया जित्थे तामिल बोल दे सी उठे तामिल नाडू बनाया गया जित्थे मल्यालम बोल दे सी उठे केरल बनाया गया जित्थे बाद विचेचलों एही गल बनी जित्थे पंजाबी बोल दे सी उठे पंजाब बनाया गय ते जड़े हिंदी बोल दे सी ओ हर्याना तेहीं माचल बन दे हुन तुसी किस मूद आले कहने हो कि एक जुबान होवे गल ए है कि जे तुसी क्या कि यौरप दे विच्च वी जड़े देश ने वो अपनी एक जुबान एक देश रख देने कि यौरोपियन यूनियन इना दे जड़ी अपना एक बोडी है कि ओ यौरोपियन यूनियन पूरे यौरप दे विच्च एक पाशा नो लागू करा सकती है European Union दे भी हालतों में हैं जिदे ये ये अरोव दे छोटे छोटे देश ने जिदा हिंदोस्तान है हिंदोस्तान एसे करके फेडरिल स्ट्रक्चर है क्योंकि इसě अलाग अलाग बोलियां अलाग अलाग किल्चर अलाग अलाग जिडे उनाइटेड करके एक ती राज्यां दा एक देश बनाया किया है एदे विच कोई माड़ी गल नहीं है जे तुसी अपनी बोली बोल देऊं था पर तुसी ये गल जो कह रहे हों कि बही जे पूरे देश चेक बोली हो वे तो हम याद होना चाहिए दा है कि उन्नी सो एक विच उन्नी सो एक आठ देविच जो सरवेखन कराए गए तो ओधों पंजाबी बोल दे लोकानों ही एना ताकता ने कहा कि तुसी अपनी बोली हिंदी लिखाओ जिदे करके बाद विच जाके पंजाब दा इन्ना वड़ा वंड़ बंड़िया होया तो जे एस सब होना सी जे एही गल होनी सी ता फिर ओस ले करना दी की लोड़ सी अपनी बोली अपनी पहचान सिर्फ बोली सिर्फ कम्मुनिकेशन करना वस्ते नहीं होंदी एदे पिछे इतिहास होंदा है एदे नाली कल्चर जुड़िया होंदा है जिदो मां बोली विसर दी है उस सारा इतिहास पूल जान देने उस सारा कल्चर पूल जान देने जे तो अपनी बोली भूल गई उन्हानों अपना ःते हास भी याद नहीं युंन अभी नहीं पता की साधा कल्चर की सी वह अपनी पहचांधको चुके है던 है क्यों कि अपनी बोली भूल गई वह अंग्रेजीच की बटुक्ता उन्हाद नहीं है जेड़ा पंजाब पाकस्तान चलेंगा है ओथे आज पंजाबी दी लिपी किते निपड़ा ही जान दी पंजाबी सब्जेक्ट ही नहीं रहा जेड़े पुराणे समय तो पिंडा में विचे यह हो लोग पंजाबी बोल दे आए या गांदे आए वो किसे तरह नों जियोंदा रख्या होया है पर ओथे उन उर्दू नों लाजमी करता गया है जद की उर्दू कदे भी पंजाब दी पाशा नहीं सी बटवारे तो पहला भी उपंजाब दी पाशा नहीं सी पर ओथे उन उर्दू नों लाजमी करता गया है तो ओही गल जो पाकस्तान ने कीता जिदा न जदो एथे मिया मिया करन लाग पे ते महराज ने क्या कारकर मिया सबना जिया बोली अबर तुम्हारी तो अडिता बोली बदल गई पर एना ने फेर वी बोली ओस वेले बदल के अपनी जड़ी मूल पाशा वो बचाई रखी पर जड़ी हिंदी नुए थोपन दी गाल तो सी पामें अर्बी होँए, फारसी होँए, मुल्तानी होँए, पिशोरी होँए, पंजाबी होँए, हिंदी होँए, महराज ने साउधी पाशा हमादे बीठल के है, वो सारे वड लहे हैं, क्योंकि सारे वड जो भी है ता प्रमातमादी, पर जेड़ा एक खिता अलग होंदा ह ओधी अपनी पाशा हुं दिये ओधी अपनी पहचान हुं दिये तुसी आज जो कह रहे हूं कि भई उन्नु थो विता जाना चाहिए फिर होली होली पंजाबी बोलन तो लोग हट जानगे फिर पंजाबी अपना इतिहास पूल जानगे फिर गुरुगंसा महरदा पाठ कितों करेंगे बच्चे फिर कीतन की में समझेंगे तीरे तीरे वियो गुरुगंसा महराय तो भी टूट जानगे फिर अपने तरम तो भी टूट जानगे एही निशाना इनादा है कि एक बोली जड़ी लागू करनी है और असल देविच एक देश्ट एक तरम वल जा रही है एही गालों औरंग जेब ने कीती सी औरंग जेब वी चाउंदा से के एक को तरम रहा जाए फेता कोई फरक नहीं है ना देविच तुसी वादा साथ दे रहे हो बड़े शर्म दी गल है के गुदासमान साब तुसी पंजाबी बोली बोल के पंजाबी चे गाने गा के तुसी देवलते हो तो अटी भोली उने डिफेंट होगी उने तुसी के देख दो बोलंचे कि लागू कर देख लेने हिंदी कोई माडी गल जीक पर आपनी एक पाशा लागू करती पूरे देश देश देविच तो इन्गल हो रहा है यह दिविच कोई दोर आए नहीं है क्यों अंहें हो नहें पंजाबी बोलंगा करके पंजाबी कल्चर करके दें टूकडवे यादने माले कहने लिए कि हिंदिने कोई दिक्कत नहीं है प्योट से में फिर बेन्ति कर दां तुसे अपने स्विचार में बदलो ता जो पंजाबियां देविच सही सुनेहा जा सके वाई गुरुजी का खालसा वाई गुरुजी की फति